जिला पंचायत सदस्य ने ठेला लगाकर राहगीरों को पिलाया सत्तू। बड़हलगंज। जिला पंचायत सदस्य आलोक गुप्ता ने स्वयं अपने चित परिचित अंदाज में एक ठेला लगाकर निःशुल्क राहगीरों को सत्तू पिलाया। उन्होंने कहा कि इस महामारी संक्रमण काल में राहगीर व यात्रियों को पेयजल नहीं उपलब्ध होने से काफी दिक्कत हो रही है। ऐसे में उन यात्रियों को उमस भरी गर्मी में गले को राहत देने के लिए सेवा भाव के साथ सेहत का ध्यान रखते हुए सत्तू पिलाया जा रहा है। सामुदायिक स्वास्थ्य पेयजल की समस्या से मरीज परेशान। बांसगांव तहसील मुख्यालय पर स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य पर नगर पंचायत द्वारा आरओ लगाया गया है, परंतु दोनों टोटियां गायब हो गई हैं, जिसके चलते लोगों को पेयजल की समस्या उत्पन्न हो रही है। लोग पानी खरीद कर पीने को मजबूर हैं। इस संबंध में डॉक्टर महेश कुमार ने बताया कि जल्दी आरओ तो सही कराया जाएगा। एक घंटे में भटके बालक को पुलिस ने किया बरामद। बड़हलगंज। स्थानीय उपनगर के कुटिया मोहल्ले निवासी गामशाह का चार वर्षीय पुत्र मोनू बुधवार की दोपहर दो बजे घर से निकलकर कहीं चला गया, जिसके बाद स्वजन उसे खोजने लगे। काफी खोजबीन के बाद शाम पाँच बजे थाने आकर सूचना दिया, जिसके बाद चौकी इंचार्ज अभय नारायण सिंह व कांस्टेबल नीलेश कनौजिया बालक को खोजने निकल पड़े। काफी देर बाद शाम लगभग छह बजे गोला रोड से बालक को बरामद कर स्वजनों को सुपुर्द कर दिया।
सड़क हादसे में बाइक सवार घायल। झुमिला बाजार बड़हलगंज थाना क्षेत्र के राम जानकी मार्ग के कुड़वा आम चौराहे पर दो बाइक की आमने सामने की टक्कर में सवार घायल हो गया। गोला थाना क्षेत्र के भरो निवासी इरफान बाइक से भर्रा से बड़हलगंज की तरफ जा रहे थे। उधर बड़हलगंज थाना क्षेत्र के बेदौली निवासी परवेज बाइक से अपनी बहन जरीना और भांजे रेहान के साथ गोला शादी में शामिल होने जा रहे थे। चौराहे पर दोनों बाइक टकरा गई, जिसमें इरफान घायल हो गए। दुकानदारों ने एंबुलेंस बुलाकर इरफान को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बड़हलगंज भेजा।
होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज पहुंचा ऑक्सीजन प्लांट। बड़हलगंज। राजकीय होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज में बन रहे 100 बेड के कोविड अस्पताल के लिए तीन दिन में नोएडा से चलकर 18,000 लीटर की क्षमता का गस्ट्रॉन कंपनी का ऑक्सीजन प्लांट दोपहर में अस्पताल पहुंचा, जिसके बाद उसे क्रेन से उतरवा कर लगाने का काम शुरू कर दिया गया है, जो प्रतिदिन 18,000 लीटर ऑक्सीजन प्रकृति से उत्पन्न करेगा। यह जानकारी कॉलेज के प्राचार्य प्रोफेसर डॉक्टर अनिल सिंह ने दी है।
इस दौरान SDM Rajendra Bahadur, doctor Ganesh, doctor V K Rai, doctor C S Gupta, doctor K K Singh अन्य व्यवस्था की देखरेख में लगे हैं।
भूमाफिया ग्राम सभा की पोखरी पर कर रहे हैं कब्जा, राजस्व विभाग भी है चुप। बांसगांव ब्लॉक के तियर ग्राम सभा के पोखरी पर भूमाफियों द्वारा कब्जा किया जा रहा है, पर न तो प्रशासन और न तो राजस्व विभाग ने इस पर कोई कार्रवाई करती नजर आ रही है। जबकि पोखरे के कब्जा करने की शिकायत ग्रामीण सहबान अली द्वारा तत्काल डायल एक सौ बारह से की गई और मौके पर पहुंची, ये राजस्व विभाग का काम है और मौके से चली गई। लेखपाल विपिन कुमार से की गई तो उन्होंने कार्यवाही की बात कह के अपना पल्ला झाड़ लिया। ग्रामीणों ने उप जिलाधिकारी से शिकायत किया। उप जिलाधिकारी अशोक पांडे ने जांच कर आवश्यक कार्रवाई की बात कही। शादी का झांसा देकर किशोरी से दुष्कर्म, केस दर्ज। उनवल इलाके के एक गांव की किशोरी के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया है। पुलिस ने किशोरी के भाई की तहरीर पर दुष्कर्म, पॉक्सो, धमकी देने, मारपीट का केस दर्ज किया है। तहरीर में किशोरी के भाई ने लिखा है कि रिश्तेदारी में आने वाले आदित्य ने उसकी नाबालिग बहन को शादी के झांसे में फंसाकर दुष्कर्म किया। गांव के रिश्तेदार के घर इसकी शिकायत लेकर गए तो उन लोगों ने मारपीट कर भगा दिया। पुलिस ने मामले में आदित्य साहनी, पवन और राम नवल के खिलाफ केस दर्ज किया है।
दिस्तौलिया चौराहे पर हैंडपंप लगने से खुशी। बड़हलगंज। पटना घाट के दिस्तौलिया चौराहे पर हैंडपंप लगने से लोगों में खुशी है। जिला पंचायत सदस्य जितेंद्र यादव ने राहगीरों के लिए हैंडपंप लगवाया। इस कार्य पर अमरनाथ मिश्र, हीरा गौड़, जवाहर प्रजापति, रितेश श्रीवास्तव, कन्हैया गुप्ता, डॉक्टर वंशराज भारती, शत्रुघ्न यादव और इंदल गौड़ सहित अन्य लोगों ने खुशी जताते हुए कहा कि इस चौराहे पर एक भी हैंडपंप नहीं था। लोगों को पानी के लिए परेशानी का सामना करना पड़ता था। सरकारी योजनाओं का हर व्यापारियों को मिलेगा लाभ। अरुण गुप्ता। इस कोरोना काल में ठेला, खोमचा, रेडी व्यापारियों एवं रिक्शा, ई रिक्शा, दिहाड़ी मजदूर, गरीब असहायों को सरकार द्वारा एक हजार मासिक देने का निर्णय लिया गया था, जो राजस्व अनुभाग 11 शासनादेश द्वारा पारित है। जिस संबंध में उत्तर प्रदेश उद्योग व्यापार प्रतिनिधि मंडल धुरियापार अध्यक्ष अरुण गुप्ता ने विकासखंड उरुवा के धुरियापार मार्केट के समस्त पात्र व्यापारी, गरीब मजदूरों का आवेदन पत्र भरकर के एडीओ पंचायत ब्रिजेश कुमार यादव को सुपुर्द कर दिया। एडीओ पंचायत ब्रिजेश कुमार यादव ने जांच कर आवश्यक कार्रवाई की बात कही।
सरकारी योजनाओं का हर व्यापारियों को मिलेगा लाभ, अरुण गुप्ता। इस कोरोना काल में ठेला, खोमचा, रेडी व्यापारियों एवं रिक्शा, ई रिक्शा, दिहाड़ी मजदूर, गरीब असहायों को सरकार द्वारा एक हजार मासिक देने का निर्णय लिया गया था, जो राजस्व अनुभाग 11 शासनादेश द्वारा पारित है, जिस संबंध में उत्तर प्रदेश उद्योग व्यापार प्रतिनिधि मंडल धुरियापार अध्यक्ष अरुण गुप्ता ने विकासखंड उरुवा के धुरियापार मार्केट के समस्त पात्र व्यापारी, गरीब मजदूरों का आवेदन पत्र भरकर के एडीओ पंचायत ब्रिजेश कुमार यादव को सुपुर्द कर दिया। एडीओ पंचायत लॉकडाउन के पालन के लिए गगहा थाना प्रभारी ने की सख्ती। गगहा थाना प्रभारी अमित दुबे ने क्षेत्र में चेकिंग और लॉकडाउन का पालन कराया। वहीं चौराहे पर बेवजह घूम रहे लोगों को चेतावनी देकर छोड़ा गया। उन्होंने लोगों से अपील किया कि लॉकडाउन का पालन करें, अपनी दुकानें बंद रखें, सिर्फ दवा, सब्जी और किराने की दुकानों को छोड़कर कोई भी दुकान नहीं खुलनी चाहिए। जो भी दुकानदार इसका पालन नहीं करेगा उसके खिलाफ लॉकडाउन के उल्लंघन का मुकदमा दर्ज किया जाएगा।
दुष्कर्म के आरोपी ने युवती पर किया जानलेवा हमला। महावीर छपरा। बेलीपार थाना क्षेत्र के एक गांव में दुष्कर्म के आरोपी ने छत पर सो रही युवती पर जानलेवा हमला कर दिया। रात हमले के बाद घायल युवती को मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया था, जहां से पीजीआई रेफर कर दिया गया। पुलिस ने आरोपी गब्बर पर हत्या की कोशिश का केस दर्ज कर तलाश शुरू कर दी है।
सीओ बांसगांव के नेतृत्व में लाउडस्पीकर से की गई दुकानदारों से अपील। कौड़ीराम बांसगांव थाना क्षेत्र के कौड़ीराम में सीओ बांसगांव के नेतृत्व में चेकिंग और लॉकडाउन का पालन एसएचओ बांसगांव राणा देवेंद्र प्रताप सिंह ने कराया। वहीं चौराहे पर बेवजह घूम रहे हैं लोगों को चेतावनी देकर छोड़ा गया। लाउडस्पीकर के माध्यम से व्यापारियों से अपील की गई कि लॉकडाउन का पालन करें, अपनी दुकानें बंद रखें, सिर्फ दवा, सब्जी व किराने की दुकानों को छोड़कर कोई भी दुकान नहीं खुलनी चाहिए। जो भी दुकानदार इसका पालन नहीं करेगा उसके खिलाफ लॉकडाउन के उल्लंघन का मुकदमा दर्ज किया जाएगा। स्वास्थ्य उपकेंद्र तियर में गर्भवतियों को लगा टीका, उपकेंद्र की मरम्मत भी नहीं हो रही है। बांसगांव ब्लॉक के स्वास्थ्य उपकेंद्र तियर पर गर्भवती औरतों, जच्चा बच्चा व नौनिहाल बच्चों से लेकर पाँच साल के बच्चों तक को टीटी बूस्टर, पोलियो, बीसीजी का टीकाकरण हुआ, जिसमें आज 12 लोगों को टीका दिया गया, जो एनएम करुणा राय व आशा सुनीता सिंह, आंगनवाड़ी सुनीता देवी, पार्वती राय की उपस्थिति में हुआ।
नेशनल हाईवे की हालत बद से बदतर, हाटा। गोरखपुर वाराणसी नेशनल हाईवे की हालत बद से बदतर होने से लोगों को आवागमन में भारी असुविधा का सामना करना पड़ रहा है। बताते चले कि गोरखपुर से वाराणसी हाईवे का निर्माण धीमी गति से हो रहा है। जगह जगह खुदाई कर दी गई है, जिससे बरसात का पानी से जल जमाव व कीचड़ से आने जाने में लोगों को असुविधा का सामना करना पड़ रहा है। लोगों ने उपजिलाधिकारी से शिकायत कर यथासंभव सुधार की मांग किया है।